सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। भारत और श्रीलंका के बीच चल रहे तीसरे वनडे मैच में बेहतरीन शुरुआत के बाद श्रीलंका की पारी ढह गई। भारतीय टीम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया था, जो उनकी गेंदबाजों ने सही साबित किया। शुरुआत में बेहतरीन बैटिंग करने के बाद बीच में अपने विकेट एक के बाद एक गंवाने के बाद श्रीलंका की पारी 215 रन पर ऑल आउट हो गई। लेकिन इस बीच कुछ ऐसा दिखा जो भारतीय क्रिकेट टीम में ज्यादा नहीं दिखाई देता। भारतीय टीम के कैप्टन कुल माने जाने वाले एम एस धोनी गुस्से में दिखाई दिए। दरअसल Yujvendra Chahal की एक गेंद गलत गिरने की वजह से धोनी गुस्सा हो गए। दरअसल भारतीय कप्तान रोहित शर्मा और Yujvendra Chahal ने खुद अपनी बॉलिंग के लिए लेग साइड पर फील्डिंग लगाई थी, लेकिन गलती से Yujvendra Chahal ने एक गेंद ऑफ साइड पर कर दी और चौका पड़ा। इसी वजह से एम एस धोनी स्टंप के पीछे से Yujvendra Chahal पर गुस्सा हुए। हम आपको बता दें कि Yujvendra Chahal और कुलदीप यादव ने भारतीय टीम के लिए तीन तीन विकेट लिए हैं। इसी तरह की बेहतरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।